आज की वेजिटेबल रैप रेसिपी सभी को बहुत पुसंद आती है और ये एक सबजियों से फरपूर स्नेक है वेजिटेबल रैप बनाने के लिए ये सारी समगरी एकठी कर लें सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में एक कप कुनगुना पानी डालें इसमें डालें एक चमच ड्राइएस्ट एक चुथाई चमच नमक एक चमच चीनी और दो चमच रिफाइन डाल कर मिला दें वेजिटेबल रैप को स्पॉंजी बनाने के लिए हम येस्ट यानी खमीर का इस्तेमाल कर रहे हैं अब इसमें दो कप मैदा डाल कर मिला दें मैदा हमें थोड़ा थोड़ा करके डालते हुए मिलाना है ताकि मैदे के लंस ना बन पाए इन्हें अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे कवर करेंगे इसे बिल्कुल एर टाइट कवर करना है जिसके लिए हम प्लास्टिक क्लिंग रैप का इस्तिमाल कर रहे हैं कवर करने के बाद इसे सनलाइट से दूर किसी डाक जगा पर रखे ताकि येस्ट रियाक्ट कर सके और आटा फूल जाए तकरीबन आदा गंटा रखने के बाद आटा बहुत अच्छे से फूल चुका है हम इसकी इस तरह से सारी हवा निकाल कर इसे इस तरह से इकठा कर देंगे हमने इसे आधे घंटे के लिए माइक्रोवेव में रखा था लेकिन ध्यान रखे कि अगर आप भी इसे माइक्रोवेव में रख रहे हैं तो माइक्रोवेव ओन नहीं करना है इसे फिर से कवर करके वापिस और आधे घंटे के लिए रखते इतनी देर में हम वेजटेबल राप के स्टफिंग तयार कर लेंगे जिसे तयार करने के लिए एक गरम कठाई में एक चमच रिफाइन डॉल डाले इसमें एक बारी काटी हुई हरी मिर्ची एक बारी काटा हुआ छोटा प्यास चप किया हुआ एक उबला हुआ अलू चप की हुई आधी लाल रंकी शिम्ला मिर्च बारी काटी हुई आधी हरी रंकी शिम्ला मिर्च चौप किया हुआ एक टमाटर और बार एक टुकडों में काटा हुआ तकरीबन 100 ग्राम पनीर डाल कर अच्छे से मिला दें इसमें डालनें 3 चुथाई चमच नमक आधा चमच चाट मसाला और आधा चमच गरम मसाला डाल कर अच्छे से मिला दें स्टफिंग को हमें पका कर गलाना नहीं है इसे थोड़ा करंची ही रखना है इन्हें हम इसलिए करंची रख रहे हैं क्योंकि इन्हें फ्राइ करते वक्त भी एक बर फिर से पकाया जाएगा स्टफिंग को ठंडा होने के लिए अलग रखतें इतनी दिर में आटा फिर से फूल कर तयार है अब गैस पर फ्राइ करने के लिए पैन चढ़ाएं और इसमें थोड़ा रिफाइन डाल डाल कर गरम करने के लिए रखतें अब तयार के हुए आटे की सारी हवा निकाल दें और इसका इस तरह से छोटा पेड़ा बनाकर फ्लैट कर लें अगर यह हाथों से ज़्यादा चिपके तो आप देल या सूखे मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें इस तरह से भरपूर स्टफिंग भर लें और इस तरह से किनारियां आपस में चिपका कर सील कर लें इसे हम गरम तेल में डाल कर फ्राय कर लेंगे तेल में डालते वक्त सील की हुई साइड नीचे की और रखें ताकि यह जल्दी से क्रिस्प हो जाए और स्टफिंग लॉक हो जाए इसे पलेट कर बारी-बारी दोनों तरफ से फ्राय कर लें एक साइट फ्राय होने के बाद हम इसे थोड़ा दबा कर फ्लैट कर लेंगे हमने इसे मीडियम सिम पर ही फ्राय करना है ताकि अंदर के स्टफिंग भी अच्छे से कुक हो जाए जब ये दोनों साइट से गोल्डन राउन रंग कर नज़र आने लगे तब ये अच्छे से पक्कर तयार है इसे हम अब्जॉर्बिंग पेपर पर निकाल लेंगे ताकि सारा एक्स्टर ऑईल अब्जॉर्ब हो जाए इस तयार वेज़िटेबल राप को हम तोड़ कर देख लेते हैं ये देखने में बहुत अच्छा और डिलिश्यस लग रहा है इसकी बाहर की लेयर भी बहुत स्पॉंजी है और ये सबजियों से भरपूर है इसलिए खाने में बहुत मज़ेदार है इस टेस्टी वेज़िटेबल राप को टोमेटू कैचप और चाए के साथ सर्फ करें अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे दिया लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और रोज एक नई रैसेपी वीडियो देखने के लिए साथ दिये बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि आप मेरी हर नई वीडियो जरूर देख पाएं धन्यवाद